हाई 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 आप सभी लोगों को मेरा नमस्कार मैं आज आप लोगों सामने बहुत दिन बाद वीडियो लाया हां क्योंकि कटाई बलवाई हो रहे थी जिसके वजब से मैं काफी व्यासता था तो अब मैं अगली निकी अब उससे आगे टॉपिक सुरू करते हैं यह अगली वीडियो में आप लोगों को पार्ट फाइप में यह निक की निकलो प्लाज्म के बारे में बताया था तो आज हम उसके आगे की सुरू करते हैं साइटो प्लांज के आगे ठीक यहनिकी अब यहां पर जो कोशी का द्रव्य होता है पहले आप लोग यह बताईए कि जो आगे की वीडियो ते जो इतने भी पब्लिश किया वह आप लो अब लोग बतायेंगे तब हमें समझ आगीसिवें कौनसी कम्यां नहीं ऊ रही ह municipality कौनसी कम्या नहीं आ रही है तो आप बताने की Crash UNT neighboring a लें तो पहला है इसमें यहां पी देखे को शिका अब ilुष अब कितने वागों में वाग में बाटा गया थो पहला है यहीं कि प्लाजमियमा नेश्कों कहा गया है इसको प्लाज्म को रहाना सासे WRK अब जिए ड्रब क्या चीज़ है जृत जानते ही हो कि जब कोशिका द्रव और केंद्रक द्रव जब उन्हों आपस में मिलते हैं तो जिव द्रव बनता है तब क्या बनता है जिव द्रव बनता है अब कला मतलब होता है मेंब्रेनी की जिली जिवी जिली होती है उसी को जिव द्रव कला कहा गया है अब यह क्या होता है यह चारो तोनो फ्लाश अब इसको दूसरी भासा में रस्धानी काला कहा गया है अब ये रस्धानी कळल जो रस्धानी होती है की मेंगलिस में इसके अंदर जितनी थे 科टर होते हैं या फिर अप्सिषट पदार्थ होते हैं उसमें जाकर इब्जॉफ होते dirty Ronak और इससे इन दोनों के प्लस माइनस यह प्लस कलने इनको और इनको मिलाने पर जो बनेगा इनको और उनको बिनाने के बाद जो जियुद्रे बनेगा वो तीसरा वाला भागे वो क्या है तीसरा वाला हिस्सा है अब उसके बाद आती है यह क्या है यहां पर आप इसको देख ल होता है वह माइटो कांडिया लवा का मा लाइसोस्वं से इसके चारों तरफ एरिया में घेरा बनाया रखता है क्या करता है तो आज आप लोग जाने ही कि यह कोशी का द्रव क्या चीज है कोशी का द्रव को कितने भागों में बाटा गया तीन भागों में बाटा गया यह नि तो हम इसको और भी घहराई में आप इसका हम वीडियो आपको बना के देंगे लेकिन अब उसके आगे चलते हैं कि कोशी का जिली का मतलब होता है कि एक संदचना होती है ठीक पतला महीं जैली जैसा दिखने वाला करें ढ़िए स्ट्रक्चर होती हैं कि वह पूरू ट्र्वास फिर लीपिड प्रोटीन से मिलके बना हुआ हुआ है तो और यह जीली कह रहा है यहां तक यह चारो तरफ है यह है कोशी tid कि जिल्ली कहा जाता है अब जिल्ली में से कोई भी चीज आर पार आजा सकती है कोई भी फिर्मेलर्स हो सकता है वाटर्स हो सकती है या भी अधर भी चीजे आजा सकती है लेकिन क्या होता है यहां पर जो कोशिका जिल्ली होती वो अपना कार्यका करता है कि सिक्यूरिटी का का करता है अहां निकार पदार्तों को तो अपने अंदर कपार को बाहर जाने से रोकती है जो को सी का जिल्डी होती है वहां कि आगे चलते है है ती अब आगे देख लेते हैं क्या है यहीं की शना इसका चिली के बारे में बताने के थे कुरसिका जिली के बारे मboys एक मत नहीं है कई मत हैं अब जो बैगयानिक हो इस की थे होता है कोई विरके तरीकी होता है कोई खेसी तरीके से जो कोशी का जिल्ली होती है संडविश माटल में यह बताते हैं कि जो कोशी का जिल्ली होती वो क्या होती है कि वो तीन इस्तर का बना हुआ होता है इन लोगों के कहने के मताबित यह होती है कि जो कोशी का जिल्ली होती हो कितने तीन इस्तरों का बना हुआ होता है तो अब यह यानि कि तो जो पहला है क्या है यहां पर दिखा रहे ना यह दिखिए यह एक तरीके से क्या है कि संडविश माडल में जो बैग्यानिक जर्म्स डेने लिए और हगडावसन होते ही इस तरीके का एक संद्चना बनाते हैं क्या करते हैं एक संद्चना यहां तक का पूर लेते ह यहां पे मैं आप लोगों को रिखा देता हूं यह यह एक प्रोटीन लेयर रिखा घुए अब यह दूति ऑले मत को इसको सब्सक्राइब देते हैं कि यहां पी यह भी पूछ लेता है तो आप लोग इसका ध्याम देते रहिए अब उसके बाद आते हैं यह निए बताते हैं कि तीन लेयर कितने रहते हैं यहां पहें दिखिए तुम बताते हैं तीनिसर पहला इसतर क्या हो गया प्रोटीन स्तर हो गया स में जुझा हो गया रोसन कि नउसे मैं यहँज को सबाऊने के लिएर प्रोटीन लेएर रहे समय होता है यह तो इथाइसम चैलते हैं दूसरेय प्रति एक अब दूसरी अभी यह जान गये आप लोगों ने यहनि की एक अग कला के बारे में तो उसके बाद क्या होती है यह जो होते हैं वो कितने सन में देते हैं कितने इस्वे में अब यह बताते क्या है जो कोशi का जिली हेंब क सकतर हो यह बताते हैं कि जो उपर وाला हिसा होता है यह क्या वी हिस्सह गीजला इंट यह पर यह देख intelligent है यह अगले उसके बाद आती है फास पॉलिपीड यहां प這邊 की फिर professionals और यह आती है बाद प्रोटीन की बाद आती है है जिए कि कहले है अंग ये क्या होती सब्सक्राइब जो प्रतितर को सब्सक्राइब यहां पर एक खाद बात याद रखेगा विद्यात्यों कि जो सन होता है यह सन मोस्ट इंपर्टेंट है क्योंकि एक्जाम में बहुत पूझता है कि कौन से बाइग्यानिक ने अपना मत कोशका जिली के प्रतिक्या क्या प्रतिपादित किया तो आपको बताना पड़ेगा यहां पर तीन मत इसके लिए प्रतिपादित होते हैं और निकोलसन यह कहते हैं कि जो कोशिका जिली बनी होती है क्या बनी होती है कुछ इस तरीके रहे होते हैं कि इस से मेला होता अका यह वन्य से हिस्च होती है और यह क्या है और इसके बाद यहां से लेकर यहां टिखेगा यह इसलैंने वह बैस मतलब होता है दो और इसम inici हो गया दूसरा नीचे वह अब इसके बाद परिज्विभाजंब है कित होता है इस तरीके का यहां प्रसुत » इस तरह से वह डाइग्राम तो गताते हैं लेकिन जब माइक्रो स्कॉप से देखे गई इलेक्ट्रॉन इस तरीके का दिखाई देता है तो अब यहां पि आप लोगों को जो बाते नहीं समझ आई आप लोग कमेट बढ़े बताईएगा हम अप लोगों और अच्छे से नमस्कार